Good morning to class students. आइए क्लास सेवन का, क्लास सेवन दीपिका व्याकरण का लेसन फाइव, शब्द भंडार शब्द भंडार का शेष भाग अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द पढ़ते हैं। हिंदी भाषा में कुछ ऐसे शब्द हैं जिनका प्रयोग जिनका प्रयोग अनेक शब्दों या वाक्यांशों के स्थान पर किया जाता है। आइए देखते हैं फिर से। हिंदी भाषा में कुछ ऐसे शब्द हैं जिनका प्रयोग अनेक शब्दों या वाक्यांशों के स्थान पर किया जाता है। इस प्रकार के शब्दों के प्रयोग से वाक्य के अर्थ में कोई परिवर्तन नहीं होता, वरन संक्षिप्त हो जाता है। जैसे जैसे देखिए, अभिनेता, अभिनय करने वाला पुरुष, जलचर, जल में रहने वाला जीव, औषधालय, जहाँ दवाइयाँ मिलती हैं। उपरोक्त उदाहरणों से स्पष्ट होता है कि कुछ शब्द शब्द जैसे अभिनेता, जलचर, औषधालय आदि पूरे वाक्यों का अर्थ स्पष्ट करते हैं। ऐसे शब्दों को अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहते हैं। कुछ अन्य शब्द, अन्य, कुछ अन्य उदाहरण इस प्रकार हैं। बड़ों की आज्ञा मानने वाला आज्ञाकारी, जिसके आने की तिथि निश्चित ना हो अतिथि, जिसका मूल्य आंका न जा सके अमूल्य, जो ईश्वर में विश्वास रखता हो आस्तिक, जहाँ अनाथ रहते हो अनाथालय, जो आज के आज के ज़माने का हो आधुनिक, जिसके माता पिता न हो अनाथ, जो कभी बूढ़ा न हो अजर, जिसे जाना न जा सके अज्ञेय, जिसका इलाज न हो सके, जिसका इलाज न हो सके असाध्य, कोई नवीन खोज आविष्कार, जिसकी कोई सीमा न हो असीम, जिसका वर्णन न किया जा सके अवर्णनीय, जो कभी न मरे अमर, जो ब, जो बड़ा भाई हो अग्रज, जो छोटा भाई हो अनुज, जिसका अंत न हो अनंत, जहाँ जंगली पशु पक्षी निर, निर्भीक होकर विचरण करते हैं अभयारण्य, जो अपनी ओर खींचे आकर्षण।
दूसरे देश से मंगाया जाने वाला आयात, जिसके सामने कोई दूसरा न हो, अद्वितीय, जिसे करना आवश्यक हो, अनिवार्य, जो दिखाई न दे, अदृश्य, जो करने योग्य न हो, अकरणीय, अभिनय करने वाली स्त्री, अभिनेत्री, सहन करने वाले, करने योग्य, असह्य, सहन न करने योग्य, असह्य, कम ज्ञान रखने वाला, अल्पज्ञ, दोपहर के बाद का समय, अपराह्न, जिस पर विश्वास न किया जा सके, अविश्वसनीय, जिसे पढ़ा न जा सके, अपठनीय, जो छिपाने के योग्य हो, गोपनीय, जानने की इच्छा रखने वाला, जिज्ञासु, जिसके हृदय में दया हो, दयालु, जो किसी का पक्ष न ले, निष्पक्ष, देश विदेश में घूमने वाला, पर्यटक, पृथ्वी पर रहने वाला, थलचर, नभ में घूमने वाला, नभचर, जो पिता का भक्त हो, पितृभक्त, किसी विशेष विषय की जानकारी रखता हो, विशेषज्ञ, विद्यार्थियों के रहने का भवन, छात्रावास, जो एक दिन नष्ट होने वाला हो, नश्वर, जहाँ कोई न रहता हो, निर्जन, जो आँखों के सामने हो, प्रत्यक्ष, जिस, जिसमें पाप न हो, निष्पाप, जो स्वयं पर निर्भर हो, स्वावलंबी। समाचार पत्र या पत्रिका से अपनी पसंद के दो चित्र के लिए अपनी उत्तर पुस्तिका में स्लोगन लिखिए। उदाहरण जैसे, प्रकृति का न, न करे हरण, आओ बचाए पर्यावरण। महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। जिन शब्दों की वर्तनी, जिन शब्दों की वर्तनी और छात्रों और जिन शब्दों की वर्तनी और उच्चारण में हल्का सा अंतर होता है, आइए फिर देखते हैं। जिन शब्दों की वर्तनी और उच्चारण में हल्का सा अंतर होता है परंतु अर्थ में भिन्नता होती है, समोच्चरित समोच्चरित भिन्नार्थक शब्द कहलाते हैं। जिन शब्दों के गूढ़ अर्थों पर ध्यान देने से इन शब्दों के अर्थ में सूक्ष्म अंतर स्पष्ट हो जाता है, एकार्थक शब्द कहलाता, कहलाते हैं। तो बच्चों, इस प्रकार से आज आप क्लास यहीं पर समाप्त होता है। अगले क्लास मिलते हैं, तब तक नमस्कार।